खामोश, आवाज नीचे। जानते हैं कहा जाता है कि आइए ना हमरा बिहार में। <laughs> समझिएगा चीजों को, क्या बिहारी वर्ड बदनाम नहीं है पूरे विश्व के अंदर? क्या बिहारी का इमेज ऐसे प्रस्तुत नहीं किया जाता है कि भैया तुम तो बिहारी हो? हाँ, मुझे तीन सौ रुपए का एक माइक खरीदा, एक कैमरा लिया, निकल गया सड़क पे। भैया ये समस्या दिख रहा है, ये देख लो पूरे दुनिया वालों, यूट्यूब का जमाना है, लोग मोबाइल में यूट्यूब चलाते हैं। लोगों ने उस सारे प्रॉब्लम्स को देखा कि भैया हमें भी लग रहा है कि ये प्रॉब्लम्स हैं। वो सारी चीजों को वो अपने हिसाब से अपने स्टाइल में जब प्रेजेंट करते थे, तो जो वर्ड है ना बिहारी, बिहारी, क्या ये वर्ड बहुत इज्जत दिलाता है आपको भैया शहर में? तो देखिए मुझे तो नहीं लगता है, क्योंकि मैं एक मैथिल हूं और हम सभी चाहते हैं कि मिथिला को एक अलग राज्य का दर्जा मिले। बिहारी वर्ड क्यों बदनाम है पूरे संसार में? आखिर बिहारी को बिहारी कहा जाता है तो क्यों चिढ़ाता है? आखिर क्या ऐसा वजह है जो हम लोग अपने आप को बिहारी नहीं मैथिल कहने पर मजबूर हो गए? और ये तकरीबन उन्नीस से बीस जिला मिथिला के अपने आप को अलग राज्य के लिए आवाज उठाने लगी। आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि आखिर क्या वजह है, आखिर क्या वजह है कि कहा जाता है कि एक बिहारी सौ पे भारी। आखिर क्या वजह है कि एक मनीष कश्यप तीन सौ का माइक लिए हेलो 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 कहते हुए रोड पे निकल जाता है और उन सारे नेताओं को नोटिस करने लगता है और उन सारी चीजों को एक्सप्लोर करने लगता है जो उसको समस्या दिखता है। आखिर क्या वजह है कि मनीष कश्यप को जेल में बंद कर दिया गया? सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा कि आखिर ये जो बिहारी वर्ड है, ये वर्ड क्यों इतना बदनाम है, इस बात को समझिएगा आप। ये जो बिहारी वर्ड है, इस बिहारी वर्ड को मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, चीजों को समझिएगा जरा। आखिर आसाम में रहने वाले को आसामी कहा जाता है, बंगाल में रहने वाले को बंगाली कहा जाता है, महाराष्ट्र में रहने वाले को मराठी कहा जाता है, गुजरात में रहने वाले को गुजराती कहा जाता है, समझिएगा। लेकिन बिहार में रहने वाले को बिहारी कहा जाता है तो क्यों बिहारी को इतना दुख होता है? आज बिहारी वर्ड जो है एक गाली है। आपको कहा जाता है ना कि आइए ना हमरा बिहार में, जानते हैं इस वर्ड में ना एक फीलिंग्स है। बिहारी के साथ क्या गलत नहीं होता है? क्या आपने कभी अपने गांव को छोड़ करके शहर नौकरी के लिए गए हैं? क्या आपने कभी शहर में जीवन यापन किए हैं? क्या ये सारी चीजें गलत है? क्या बिहारी को उस नजर से नहीं देखा जाता? क्या आपने कभी आसाम के उन दिनों के बारे में अवलोकन किया है? क्या आपने कभी बंगाल के उन दिनों के बारे में अवलोकन किया? क्या आपने आंध्र प्रदेश को जाकर के देखा है, वहां के रहने वाले लोगों के जीवन यापन क्या है? क्या आखिर गए क्यों हैं? अगर ये भी सवाल है ना कि अगर ये चीजें ठीक है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, उनके साथ मारपीट नहीं हुआ है, आज के दौर में बिहारी को बड़ा इज्जत मिलता है, बड़ा मान सम्मान मिलता है, तो ये चीजें जानना भी जरूरी है कि आखिर यहां से लेबर जोन बना करके क्यों लोग जाते हैं। तो स्पष्ट सी बात है कि बिहार के जितने भी लोग हैं, बिहार के जो मजदूर हैं जिनको बाहर जाना पड़ता है, शहर को जाना पड़ता है अपने गांव को छोड़ करके रोटी कमाने के लिए, उनके साथ जो दुख दर्द होता है उसी चीजों को दिखाने के लिए मनीष कश्यप ने, मनीष कश्यप ने क्या किया, मनीष कश्यप ने एक माइक खरीदा और एक माइक खरीदा, एक कैमरा खरीदा और चल दिया रोड पर, बिल्कुल जो एक यूट्यूबर होता है उसी की तरह से। जैसे आमतौर पर हम आप कोई भी यूट्यूबर माइक कैमरा लिए हुए निकलते हैं और कुछ ऐसी चीजों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि भैया आखिर है क्या, व्हाट, एक यूट्यूबर का अर्थ क्या है आज के डेट में। अगर कुछ किसी को आप स्वघोषित पत्रकार कहते हो ना, तो उनके दिमाग में क्या चलता रहता है? उनके दिमाग में यही चलता है, क्वेश्चन मार्क, क्या है यहाँ पर रियलिटी। इसी क्वेश्चन मार्क को लिए हुए मनीष कश्यप चल रहे थे और इसी रियलिटी को फाइंड में उन्होंने जो एक वीडियो, हालांकि उन्होंने डायरेक्ट चैलेंज दे दिया है tejaswi यादव जी को कि हम आपके सरकार को गिरा देंगे 180 दिन में, तो ये चीजें स्वाभाविक सी बात है कि किसी भी पत्रकार के द्वारा ये कही जा रही है तो ये बहुत अलग चीजें हो जाती है। लेकिन उसका जो नजरिया है बिहार को तरक्की के नजर से देखने का, वो बंदा अकेला एक पार्टी बन के खड़ा हो चुका है। वो एक बंदा अकेला है जिसके लिए लाखों करोड़ों लोग आज I support Manish Kashyap लिख रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि बिहार में इस तरह के कैलकुलेटेड माइंडसेट होना जरूरी है, ऐसे युवाओं को सामने आना चाहिए। अगर ऐसी चीजें नहीं हो पा रही है तो यह दुर्भाग्य है। खामोश, आवाज नीचे। जानते हैं कहा जाता है कि आइए ना हमरा बिहार में, <laughs> समझिएगा चीजों को, क्या bihari वर्ड बदनाम नहीं है पूरे विश्व के अंदर? क्या bihari का इमेज ऐसे प्रस्तुत नहीं किया जाता है कि भैया तुम तो bihari हो? हाँ मुझे बताइएगा, हम हम गलत बोलिए क्या? समझिएगा, हम bihari नहीं, हम तो मैथिल है भैया, ये बात तो है, क्योंकि हम मिथिला से हैं और मिथिला की जो संस्कृति है वो बिल्कुल ही अलग है। और पूछना चाहता हूं आप सभी से कि क्या गुजरात में रहने वाले लोगों को गुजराती नहीं कहा जाता? क्या असम में रहने वाले लोगों को असामीज नहीं कहा जाता? There are so many things which connect. वहां के जो रीजनल चीजें हैं उसको जोड़ने के बाद वहां के लोगों को उसी हिसाब से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो बिहार में रहने वाले को bihari कहा जाता है। इस bihari वर्ड को इतनी तरह से प्रेजेंट किया जाता है, इस प्रकार से वहां पर शो किया जाता है, जिससे केवल यही पता चलता है कि जो bihari होते हैं ना वो बहुत निम्न दर्जे के लोग होते हैं, जिसके वजह से पूरा बिहार, बिहार बर्बाद, बिहार बदनाम, ना बिहार में शिक्षा, ना बिहार में रोजगार, ना बिहार में स्वास्थ्य, ये सब कुछ बीमारी है। तो कहा जाता है कि एक bihari सौ बीमारी कहा जाता है बाहर में, शहर में, लेकिन जब बिहार के लोग जाते हैं तो वो अपने आप को कहते हैं कि एक bihari सौ पे भारी। तो ये सारी चीजों को रिप्रेजेंट करने के लिए मनीष कश्यप ने the son of Bihar करके वो अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया और उस हिसाब से वो अपनी चीजों को सामने रखने का प्रयास करता था। उसे जो दिखता था वो चीजें लोगों को बताने की कोशिश करता था। नया बिहार का सपना देखने वाला ये मनीष कश्यप जब तमाम सारी चीजों को, मैंने उसका एक वीडियो देखा था, उसमें कहा था कि अगर यहाँ के लोग उठ करके खड़े हो जाएंगे तो हम आज के आज नितिन गडकरी जी को एक पत्र लिखेंगे कि सर इस रोड को जल्द बनाया जाए। उसमें इतनी पोटेंशियल लोगों को दिखने लगा कि उसका जो ग्रोथ स्पीड था, उसका जो व्यूज स्पीड था, वो बाकी सभी चैनल, न्यूज चैनल्स के लगभग में दस गुने के बराबर, पांच गुने के बराबर था। ये चीजें किसी को रास नहीं आ रही थी, उस बंदा को अरेस्ट कर लिया गया। आपके, आपके घर के सफाई कौन करेगा? आपके यहां पर कूड़े कचरे हैं उसको साफ करने के लिए अगर आप नहीं खड़े होंगे तो कौन शहर से आएगा भैया? आपका सर, आपका जो दरवाजे का कूड़ा कचरा कौन साफ करेगा? तो इसके लिए भी जरूरी है कि आपको ही उठना पड़ेगा। इसी प्रकार से अगर आप चाहते हैं कि आपका क्षेत्र का विकास हो, इसी प्रकार से अगर आप चाहते हैं कि आवाज दबे ना, आवाज खामोश ना हो, तो आपको थोड़ा बहुत शोर करना पड़ेगा अगर सकते हैं। तो बिहार जो है ना सो बदनाम है, बिहार को एक अच्छा इमेज की जरूरत है। बिहार को जो बिहार के रहने वाले लोग हैं वही बिहार को बदल सकते हैं, अन्यथा कोई नहीं, कोई सुप्रीम पावर नहीं आएगा आपके बिहार में घुस करके कि आपका बिहार को हम चलो आज से बदल देते हैं। कोई कोई जादू का छड़ी थोड़े है। हम आप सभी को बताना चाहते हैं जो बिहार के रहने वाले हैं, जो हमारे मिथिला क्षेत्र के रहने वाले हैं, मैं जानता हूं कि कुछ मैथिल्स को समस्या है, क्योंकि जब मिथिला राज्य की बात हुई थी तो मनीष कश्यप जी को बड़ा खराब लगा था। उन्होंने कहा था कि हम नहीं चाहते हैं कि बिहार का फिर बंटवारा हो, लेकिन मैं उनको बताना चाहता हूं कि जो मिथिला है इसकी अपनी संस्कृति है, इसकी अपनी भाषा है और बहुत लंबे समय से इसके साथ बहुत अन्याय हुआ है। इसीलिए मैथिल्स एक आवाज बन करके ये कह रहे हैं कि जो हमारे छह करोड़ मैथिल हैं इनको एक अलग राज्य मिल जाए। खैर ये तो अलग मसला हो गया, एक मनीष कश्यप जी नहीं है, हमारे मुद्दा को डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि बिहार में एक ऐसा मर्द खड़ा होकर के जो सरकार है उसको आंखें में आंखें डाल करके कह रही है कि हम आपकी सरकार को 180 दिन में गिरा सकते हैं। अब बताइए कि ये जो ये जो आवाज है, इस आवाज में जो आपको टोन समझ में आ रहा है, चाहे वो राजनीतिक जो भी दाव पेच हो, मैं उन चीजों में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि बिहार में कुछ ऐसे युवाओं को आवाज उठाना पड़ेगा, ये आवाज बताना पड़ेगा, इन सारी चीजों के ऊपर उठ करके बोलना पड़ेगा कि बिहार में जो समस्याएं हैं उसका निदान होना चाहिए। बिहार में चिकित्सा की समस्या है, बिहार में रोजगार की समस्या है, बिहार में शिक्षा की समस्या है। आपको जब भी कभी इलाज करवाना होता है आप कहाँ जाते हैं? सोचिए, पटना जाते हैं, है ना। पटना वाले को समस्या होता है दिल्ली जाते हैं, और जब दिल्ली जाते हैं आप तो वहां पर भीड़ जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि सारे के सारे बिहारी हैं। जितने भी आपको बिहार में वहां पर चिकित्सालय में आपको भीड़ दिखेगा वो सारा क्राउड का 80% परसेंटेज बिहारी होता है। इसीलिए एक बार अरविंद केजरीवाल जी ने भी कहा था कि बिहार से लोग टिकट कटवाते हैं और यहाँ आते हैं, यहाँ पर इलाज करवाते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। अगर तो मैं ये सारी चीजें आपको बताना चाह रहा हूं कि बिहार के जितने भी युवा हैं, मिथिला के जितने भी युवा हैं, ये इनको इस प्रकार से साथ दे सकते हैं। ये बिहार की समस्याओं को सामने ला रहे हैं, ये बिहार की उन सारी चीजों के ऊपर बात करना चाह रहे हैं जो आज तक कोई करना नहीं चाहता था, किसी को मतलब नहीं होता था। अब ये सारी सवाल है कि आप करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, ये तो आप जाने, क्योंकि उसमें उतना दाव पेच आपको नहीं दिखेगा। वो बंदा इतना करेक्ट है कि वो सारी चीजें करते हैं। मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, आभार प्रकट करना चाहता हूं। हमारे साथ बने रहिए और इसी प्रकार से the Krishna Mishra YouTube channel को देखते रहिए। और मुझे आशा है कि जो हमारा जो टॉपिक होता है, जो जिसमें कि हम बहुत सारी ऐसी चीजें आपके सामने लाते हैं जो फैक्ट होता है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।